हाय दोस्तों, मैं हूं Iram और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Iram Anam में। तो आज की वीडियो बहुत ही खास होने जा रही है। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और आलू के स्नैक्स। तो यहाँ हमने एक गिलास पानी लिया और इसमें एक चम्मच ऑयल का ऐड कर दिया। फिर इसमें एक कप ऐड करेंगे सूजी और सूजी को हमने इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सूजी पानी पीने में मास्टर होती है, तो यहाँ सूजी ने पानी को मिनटों में ऑब्जर्व कर लिया है, तो आप यहाँ देख ही सकते हैं। तो यहाँ इसे हमने कवर करके रख देंगे ताकि सूजी फूल जाए। पाँच मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। तो यहाँ हमने आलू लिए हैं और इनको बॉईल कर लिए था। तो अब हम एक बर्तन लेंगे अलग से और इन आलू को हमने अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है। तो एक ग्रेटर मशीन लेंगे, आलू को अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे इस तरह से। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो यहाँ हमने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिए। फिर जो हमने मिक्सचर बनाया था ना, पानी में सूजी को अच्छे से ऑब्जर्व करवाया था, फिर उस, इस मिक्सचर को हमने इसमें अच्छी तरह से ऐड कर देना है। ये बहुत चिपचिपा होता है तो इसे हमने धीरे धीरे से मिक्स करते जाना है। धीरे धीरे से इसे मिक्स करते जाएंगे इस मिक्सचर को। तो आज जो हम सूजी और आलू के स्नैक्स बनाएंगे वो बहुत ही काफ़ी लाजवाब होते हैं और बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो यहाँ हमारा मिक्सचर जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। फिर इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, two pinch of chilli flakes and black pepper powder और थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे और आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और इसे हमने बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। इन इस, इन मसालों को हमने अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है ताकि जो हमारा कोई भी पार्ट है जो है मिक्सचर का वो मसाले के बिना ना रह जाए। तो इसे हमें पाँच से दस मिनट लगा के अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। तो आपको पता है कि डिफ़िकल्ट बहुत होता है चिपचिपे चिपचिपे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना, तो ये बहुत ही चिपचिपा होता है। हमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो हाथों पर थोड़ा सा ग्रीस भी कर सकते हैं। तो हमारा मिक्सचर रेडी है। तो अब हम इसे दस मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। आपको पता ही सूजी फूलती है, इसलिए हम इसे दस मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। तो यहाँ दस मिनट हो चुके हैं, हमारी सूजी और अच्छी तरह से फूल चुकी है, हमारा मिक्सचर अच्छी तरह से रेडी है। फिर हम हाथों को ग्रीस करेंगे और इसका छोटा छोटा पार्ट लेते जाएंगे और इसको हमने पकौड़ों की तरह, जैसे कि पकौड़े तो लॉन्ग लॉन्ग शेप देंगे इस, इस तरह से, इस तरह से राउंड राउंड करके हम इसे लॉन्ग सी शेप दे देंगे। एक जैसे फिंगर होती है ना, फिंगर की तरह हमने इसे शेप दे लेनी है। इस तरह से सारी सारे हमने पकौड़े जो है, फिंगर्स, स्नैक्स जो आप कुछ भी बोल सकते हैं, वो बना के रेडी कर लेने हैं अच्छी तरह से। तो यहाँ हमारे सारे फिंगर्स बन के रेडी हो चुके हैं। तो हम इसे तेल में फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमारा तेल गर्म ही है और इसे हमने वन बाय वन कर, करके इसमें ऐड कर देना है और इसमें इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। पहले पहले इसे बिल्कुल नहीं हिलाना, नहीं तो ये टूट जाएंगे और सारा हमारे ख़राब हो जाएंगे। जब तक ये थोड़ा सा साइड से ना पक जाए फिर इसे हिलाते रहेंगे। तो इसे अच्छे से हिला लेंगे और इनको हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पका लेना है, ज़्यादा हमने इसे नहीं पकाना। तो यहाँ हमारा ये थोड़े से आधे पक आधे पक चुके हैं, तो इसे निकाल लेंगे।
तो यहाँ हमारा सारे बन के रेडी है फिंगर्स। आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हाँ चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही लाजवाब। आपको आपको पता ही है कि आलू की तो हर हर चीज़ बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.